आप सबको मेरा नमस्कार। अभी हम लोग leave application या छुट्टी के लिए जो आवेदन पत्र होता है उसको लिखना सीखेंगे। यदि हम में से कोई जो है किसी कंपनी office में काम कर रहा है और अपने भाई बहन या किसी रिश्तेदार के शादी के लिए उसको लंबे दिनों की छुट्टी लेना है, जैसे इसमें मैंने सात दिनों का उदाहरण बताया है, आप चाहें तो सात दिन को तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना भी कर सकते हैं, जितना दिन का आपको छुट्टी चाहिए। तो इसको कैसे लिखेंगे? तो सबसे पहले लिखेंगे, देखिए सेवा में, फिर लिखेंगे श्रीमान मैनेजर साहब। यहाँ पे मैंने जो मैनेजर साहब लिखा हुआ है, एचआर डिपार्टमेंट का जो हेड होगा या आपके जो मैनेजर होंगे उसको आप संबोधित करते हुए लिख सकते हैं। फिर आपको लिखना है यहाँ पे आपके कंपनी का नाम, जिस भी कंपनी में आप काम करते हैं उसका नाम को यहाँ पे लिखना है। फिर लिखना है आपको शहर का नाम, उसके बाद आपको दिनांक लिखना है और दिनांक लिखने के बाद में फिर विषय पे आ जाना है। विषय पे आपको लिखना है यदि भाई की शादी है तो भाई का शादी लिखना है, यदि बहन का शादी है तो बहन का, या और भी किसी रिश्तेदार का कोई काम है या शादी है उसको यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि भाई की शादी होने पर सात दिनों की छुट्टी हेतु, तो सात दिन से ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा लिखेंगे, कम चाहिए तो कम लिखेंगे। फिर आगे मैंने लिखा है महोदय, तो यहाँ पे अगर कोई महिला आपकी प्रमुख है तो महोदया लिखना है आप लोगों को। फिर आगे लिखेंगे इसमें कि सविनय निवेदन है कि मैं, यहाँ पे फिर आपको अपना नाम लिखना है, जैसे आपका नाम सुमित है तो मैं सुमित कुमार, आपके कंपनी, यहाँ पे फिर कंपनी का नाम लिखना है, जैसे कि टाटा स्टील है तो टाटा स्टील, जिंदल स्टील है तो जिंदल स्टील का, फिर यहाँ पे आपका पद लिखना है का हूँ, मान लीजिए आप अकाउंटेंट हैं, जूनियर इंजीनियर हैं, इंजीनियर हैं, मैनेजर हैं, का जूनियर इंजीनियर हूँ, गार्ड हूँ, क्लर्क हूँ, जो भी पद पे आप हैं उसको यहाँ पे लिखेंगे। फिर आगे आपको बताना है कि क्या होने वाला है, तो हर्षित पूर्वक आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे छोटे भाई की शादी तय हो गई है। तो देखिए यहाँ पे मैंने छोटे भाई लिखा हुआ है, आप जो भी रिश्तेदार के लिए आपका शादी है या कोई काम है उसको यहाँ पे लिखेंगे। तो मेरे छोटे भाई की शादी तय हो गई है जो इसी महीने, उसके बाद आपको लिखना है कि किस तारीख से शादी या कार्यक्रम जो है ना होना है। तो यहाँ पे आप तारीख लिख देंगे, मान लीजिए अभी जुलाई चल रहा है तो दस जुलाई से माने दस सात दो हज़ार बाईस तारीख को है, ऐसा यहाँ पे आप लिखेंगे। आगे है कि बड़ा भाई होने के नाते मुझे शादी की सभी जिम्मेदारी भी जिम्मेवारी निभानी है, ठीक है। तो आप बड़े भाई हैं या जो भी रिश्तेदार हैं आप उसको यहाँ पे लिखेंगे कि इस नाते आपको जो है ना शादी की सभी जिम्मेवारी निभानी है। यहाँ पे शादी दो बार लिखा गया है, एक ही बार होगा। अतः मुझे सात दिनों की छुट्टी की आवश्यकता है। तो यहाँ पे मैंने सात दिन लिखा है, जैसे मैंने बताया आप अपने ज़रूरत अनुसार इसको बदल सकते हैं। अब लास्ट में देखिए, अतः मुझे खालिस्तान तारीख से खालिस्तान तारीख तक सात दिनों की छुट्टी प्रदान करने की कृपा करें। तो देखिए यहाँ पे जिस तारीख से आप छुट्टी प्रारंभ करेंगे उस दिन को गिनते हुए आपको सात दिन गिनना है या दस दिन गिनना है या तीन दिन गिनना है और उस तारीख को यहाँ पे लिखना है। तो यहाँ पे सात दिनों की छुट्टी प्रदान करने की कृपा करें आपने लिख दिया है। इसके बाद आपको उनका आभार मानना है कि इसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूँगा।
फिर नीचे में आपको आपका नाम लिखना है कि आपका विश्वासी, आपका नाम, फिर पद नाम, है ना। मान लीजिए कई कंपनियों में एम्प्लॉई कोड भी होता है तो यहाँ पे आप एम्प्लॉई कोड भी दे सकते हैं। तो एक बार फिर से देख लीजिए इसको कि किस प्रकार से हम लोग लंबी छुट्टी के लिए आवेदन पत्र लिखेंगे। तो आशा करता हूँ यह जो आवेदन पत्र है आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोगी साबित होगा।